स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। मैं महेश कुमार वर्मा आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों ये वीडियो हमारा UPSSSC VDO RE-EXAM का टेस्ट सीरीज नंबर बारह है, जिसमें हम लोग भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे और देखेंगे कि यहाँ से हमारे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। दोस्तों ये सारे टेस्ट सीरीज हमारे आपके UPSSSC VDO RE-EXAM के सिलेबस के रिकॉर्डिंग बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें, क्वेश्चंस कम सही होने पर पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन करें, ताकि होने वाली UPSSSC VDO RE-EXAM के लिए आप लोग पूर्ण रूप से प्रिपेयर रहें। तो चलिए दोस्तों टेस्ट सीरीज नंबर बारह को सॉल्व करना हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों हमारा पहला क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वर्ष उन्नीस सौ बीस में अवध किसान सभा का गठन कहाँ हुआ था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा गया। वर्ष उन्नीस सौ बीस में अवध किसान सभा का गठन कहाँ हुआ था? ए नंबर है लखनऊ, बी प्रतापगढ़, सी बाराबंकी और डी है दोस्तों कानपुर। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? वर्ष उन्नीस सौ बीस में अवध किसान सभा का गठन प्रतापगढ़ में हुआ था, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों। अब एक चीज़ आप ध्यान देगा दोस्तों, क्योंकि ये प्रतापगढ़ में हुआ था इसलिए दोस्तों ये यूपी स्पेशल के स्टेटिक जीके से भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का टॉपिक है, तो दोस्तों इस तरह से देखा जाए तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों थोड़ा इसके बारे में बात करते हैं, ध्यान दीजिएगा दोस्तों। सत्रह अक्टूबर उन्नीस सौ बीस को उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ जिले में अवध किसान सभा का गठन किया गया। इसमें गौरी शंकर मिश्र, माता बदल पांडे, बाबा रामचंद्र, देवनारायण पांडे, केदारनाथ तथा जवाहरलाल नेहरू शामिल थे। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर दो को। आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना कब की गई थी? बार बार पूछा गया क्वेश्चन है दोस्तों। आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना कब की गई थी? ए नंबर है उन्नीस सौ चालीस में, बी उन्नीस सौ तिरालीस में, सी उन्नीस सौ इकतालीस में और डी है उन्नीस सौ पैंतालीस में। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना उन्नीस सौ तिरालीस में की गई थी। कब? उन्नीस सौ तिरालीस में। इससे संबंधित और भी चीज़ों पर बात करेंगे दोस्तों, ताकि ये क्वेश्चन हमारा पूरी तरह से क्लियर हो सके। ध्यान दीजिएगा दोस्तों। इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में, कहाँ पे? सिंगापुर में। बार बार पूछा गया दोस्तों, आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना कहाँ पे हुई थी या गठन कहाँ पे होता, तो सिंगापुर में। किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने। फिर से पढ़ते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिए। इक्कीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरालीस ईस्वी को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आज़ाद हिंद सरकार की स्थापना की, जो ये एक अस्थायी सरकार थी। ये एक अस्थायी, ये भी बार बार पूछा गया है। जापान, जर्मनी तथा इटली ने इसे मान्यता प्रदान की। इस अस्थायी सरकार में सुभाष चंद्र बोस प्रधानमंत्री और युद्ध तथा विदेश मामलों के मंत्री थे। नेक्स्ट देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीन को। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। क्वेश्चन नंबर तीन है हमारा, गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा निम्नलिखित में से कौन सी थी? गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा निम्नलिखित में से कौन सी थी? ए नंबर है सत्य, बी अहिंसा, सी है धर्म और डी है सत्याग्रह। नीचे हमारे दोस्तों कोट के अनुसार विकल्प दिए गए हैं, हमें बताना है गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण शिक्षा शिक्षा निम्नलिखित में से कौन सी थी। तो दोस्तों आप दो चीज़ तो सुने होंगे, सत्य का पालन करते थे और अहिंसा के पुजारी थे, यानी दो इनकी मुख्य शिक्षाएं थी, ए और बी। उसके बाद दोस्तों धर्म आता है। धर्म दोस्तों इनका मेन शिक्षा नहीं था, हालांकि उन्होंने धर्म का पालन किया, लेकिन धर्म दोस्तों और सत्याग्रह ये इनका एक आंदोलन था, ना कि शिक्षा था। तो हमारा धर्म भी नहीं होगा और सत्याग्रह भी नहीं होगा। काफ़ी कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है। तो गांधी जी की सबसे महत्वपूर्ण जब शिक्षा पूछी जाएगी दोस्तों तो उसमें उसमें आप लोगों का सत्य व अहिंसा आएगा। तो यह हमारा सही आंसर होगा दोस्तों विकल्प नंबर सी, एक और दो, केवल एक और दो, सत्य व अहिंसा। नेक्स्ट देखेंगे फोर नंबर क्वेश्चन, संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। बार बार पूछा गया दोस्तों, कई तरह से पूछा जाता है। यह क्वेश्चन है दोस्तों, संविधान सभा का पहला सत्र हुआ था। फिर दोस्तों ये क्वेश्चन पलट के पूछा था कि संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? संविधान सभा की प्रथम बैठक कब हुई थी? ए नंबर विकल्प है 16 अगस्त 1947 को, बी है 26 जनवरी 1948 को, सी है 9 दिसंबर 1946 को और डी नंबर विकल्प है 26 नवंबर 1946 को। तो हमारा सही आंसर क्या क्या होगा दोस्तों? संविधान सभा का पहला सत्र या प्रथम बैठक कब शुरू हुई थी? तो 9 दिसंबर 1946 को, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और इसके बारे में बात करेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। संविधान सभा की प्रथम बैठक हो गई 9 दिसंबर 1946 को और इसी दिन दोस्तों डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को संविधान सभा का अस्थायी अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था। उसके दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया। फिर उसके दो दिन बाद दोस्तों ग्यारह के बाद 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू ने संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव पूछा, उस उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया। ये तीनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। उसके बाद संविधान सभा की अंतिम बैठक पूछी जाती है या अंतिम सत्र, तब आपका आंसर बनेगा दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, जो कि प्रस्तावना में लास्ट में लिखा हुआ है। तो यानी प्रथम बैठक 1946 9 दिसंबर और लास्ट बैठक 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो यहाँ हमारा आंसर बना विकल्प number C. Five number question solve करेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने 1945 में आज़ाद हिंद फौज की ओर से लाल किले के मुकदमे में पैरवी कर रहे वकीलों की अध्यक्षता की? क्वेश्चन समझिएगा दोस्तों, एक बार फिर से पढ़ेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित में से किसने 1945 में आज़ाद हिंद फौज की ओर से लाल किले के मुकदमे में पैरवी कर रहे वकीलों की अध्यक्षता की? ए नंबर है दोस्तों भूला भाई देसाई, बी है कैलाश नाथ काटजू, सी है सर तेज बहादुर सप्रू और डी नंबर है जवाहरलाल नेहरू। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? भूला भाई देसाई, यानी विकल्प नंबर ए। अध्यक्षता इन्होंने की थी दोस्तों। थोड़ा और सा और इसके बारे में बात करेंगे ताकि ये क्वेश्चन भी आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो सके। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, वर्ष 1945 में लाल किले में, वर्ष 1945 में लाल किले में आज़ाद हिंद फौज के सिपाहियों के प्रसिद्ध मुकदमे की पैरवी कैलाश नाथ काटजू, सर तेज बहादुर सप्रू, जो कि विकल्प में है हमारे, आसफ अली, जवाहरलाल नेहरू, भूला भाई देसाई आदि कर रहे थे, लेकिन वकीलों के इस समूह की अध्यक्षता भूला भाई देसाई ने ही की थी, यानी विकल्प नंबर ये हमारा सही आंसर होगा। सिक्स नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। इंडियन नेशनल कांग्रेस का संस्थापक कौन था, ये पूछा गया दोस्तों सिक्स नंबर क्वेश्चन में, यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का के संस्थापक कौन थे। ए नंबर है महात्मा गांधी, बी है चितरंजन दास, सी है ए ओ ह्यूम और डी नंबर है लोकमान्य तिलक। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। इसकी स्थापना अट्ठारह अट्ठारह सौ पचासी ईस्वी में मुंबई में हुई थी, यानी विकल्प नंबर सी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। सेवन नंबर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे हम लोग। क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1916 में 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक साथ ए, लीग एक दूसरे के निकट आ गए थे। क्यों आ गए थे ये हमें बताना है दोस्तों। इस बारे में हम लोग एक क्वेश्चन और मिलेगा, अभी पूरी रिवीजन करेंगे दोस्तों, क्योंकि बार बार पूछा जाता है। यहाँ केवल दोस्तों हम लोगों को बताना है कि कहाँ पे हुआ था ये अधिवेशन। ए नंबर है लाहौर में, बी अमृतसर में, सी लखनऊ में और डी है दोस्तों हरिपुरा में। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा 1916 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस और मुस्लिम लीग एक दूसरे के निकट आ गए थे और ये अधिवेशन हुआ था दोस्तों लखनऊ में। लखनऊ दोस्तों यूपी से रिलेटेड है, आप लोग जानते हैं, आपको उत्तर प्रदेश लेवल का एग्जाम है UPSSSSC VDO exam, तो इस दृष्टि से दोस्तों ये क्वेश्चन आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों आगे चलकर इस क्वेश्चन के बारे में और भी हम लोग चर्चा करेंगे। आठ नंबर क्वेश्चन है, नरम दल और गरम दल के बीच, दोस्तों उसी क्वेश्चन से ये भी रिलेटेड है। नरम दल और गरम दल के बीच फूट कहाँ और किस वर्ष में पड़ी थी? ए नंबर है 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में, बी है 1885 में कांग्रेस के मुंबई अधिवेशन में, सी नंबर है 1886 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में और डी नंबर है 1920 में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में।
तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? नरम दल और गरम दल के बीच फूट 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में हुई थी। कहाँ दोस्तों? 1907 के कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में। अब दोस्तों हम लोग इस पर विस्तृत चर्चा करेंगे, थोड़ा सा दोनों क्वेश्चन एक साथ लगा के आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। दोस्तों नरम दल और गरम दल के बीच फूट वर्ष 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में पड़ी थी, जो कि हमारा आंसर है। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डॉक्टर रास बिहारी घोष ने की थी। किसने की थी? डॉक्टर रास बिहारी घोष ने। बार बार पूछा जाता है। आगे देखिएगा दोस्तों, वर्ष 1916 जो कि हमारा इससे पहले का क्वेश्चन है, वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में जो दोस्तों हमारा आंसर आया था इसके पहले क्वेश्चन में, वर्ष 1916 के लखनऊ अधिवेशन में तिलक और एनी बेसेंट के प्रयासों से ये दोनों घड़े यानी नरम दल और गरम दल पुनः एक हुए। कांग्रेस के इस अधिवेशन इस अधिवेशन की अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की थी। यानी 1916 में जो लखनऊ में हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? अंबिका चरण मजूमदार ने, जिसमें दोस्तों नरम दल और गरम दल में पुनः दोस्तों एक हुए थे। और ये क्वेश्चन था दोस्तों फूट कब हुआ था? 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में। उम्मीद करते हैं दोस्त, दोस्तों दोनों क्वेश्चन आप लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा। नाइन नंबर क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है दोस्तों 1942 में 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के लिए मुख्य कारण था। ए नंबर विकल्प है दोस्तों क्रिप्स मिशन की विफलता, बी नंबर विकल्प है अंग्रेजों का द्वितीय विश्व युद्ध में उलझ जाना, सी नंबर विकल्प है लोगों में घोर बेचैनी और डी नंबर विकल्प है साइमन कमीशन की रिपोर्ट। तो हमारा सही आंसर क्या होगा दोस्तों? 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन आरंभ करने के लिए दोस्तों जो कारण था वो था क्रिप्स मिशन की विफलता, यानी विकल्प नंबर ये यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। इस क्वेश्चन के बारे में और भी हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा ताकि ये क्वेश्चन भी हम लोगों को पूरी तरह से क्लियर हो सके। दोस्तों ध्यान दीजिएगा, क्रिप्स मिशन कब आया था? 1942 में, ये ध्यान दीजिएगा, बार बार पूछा जाता है। उसके बाद दोस्तों इसकी विफलता ने इसकी विफलता ने अंततः भारत छोड़ो आंदोलन, जो कि हमारा क्वेश्चन बना है, भारत छोड़ो आंदोलन को जन्म दिया। 7 से 8 अगस्त 1942 को बम्बई के ऐतिहासिक ग्वालिया टैंक में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की वार्षिक बैठक, जिसकी अध्यक्षता अबुल कलाम आज़ाद ने की, जिसमें वर्धा प्रस्ताव यानी भारत छोड़ो की पुष्टि हुई। थोड़े बहुत संशोधनों के बाद 8 अगस्त 1942 को प्रस्ताव स्वीकार कर लिया गया। और शुरू कब किया गया दोस्तों भारत छोड़ो आंदोलन? बार बार पूछा जाता है, तो 9 अगस्त 1942 को। नेक्स्ट देखेंगे 10 नंबर क्वेश्चन। क्वेश्चन है दोस्तों, पूर्ण स्वराज्य, पूर्ण स्वराज्य की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई थी? पूर्ण स्वराज्य की शपथ कांग्रेस के किस अधिवेशन में ली गई थी? ए है कोलकाता, बी लाहौर, सी इलाहाबाद और डी है मद्रास। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा दोस्तों लाहौर, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। पूर्ण स्वराज्य की शपथ कांग्रेस के दोस्तों लाहौर अधिवेशन में ली गई थी। इस बारे में और चर्चा करेंगे दोस्तों, ध्यान दीजिएगा। दोस्तों कांग्रेस का ये कौन सा अधिवेशन था? ये चौवालीसवां नंबर का अधिवेशन था जो कि लाहौर में हुआ था, पूर्ण स्वराज की शपथ जिसमें ली गई थी, ये ध्यान दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में लाहौर में हुआ था। इसी अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को बार बार पूछा जाता है दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि के समय जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के तट पर, बार बार पूछा था, रावी नदी के तट पर स्वतंत्रता का द्योतक यानी जो हमारा तिरंगा है उसको पहली बार फहराया गया। वह 26 जनवरी 1930 को स्वतंत्रता दिवस मनाने का निश्चय किया गया। इसी कारण से दोस्तों 26 जनवरी का ही डेट रखा जाता है रिपब्लिक डे का, जो कि 26 जनवरी 1950 को मनाया गया। नेक्स्ट देखेंगे अलेवन नंबर क्वेश्चन। सब्सक्राइब करें दोस्तों आप हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES को इसी तरह के वीडियोस के लिए। क्वेश्चन है दोस्तों हमारा ग्यारह नंबर, दी गई घटनाओं को उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें। दी गई घटनाओं को उनके काल क्रमानुसार व्यवस्थित करें। ए है सिपाही विद्रोह, बी है वास्को डी गामा का भारत आगमन और सी है बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत। हमें बताना है दोस्तों, नीचे हमारे विकल्प हैं कि कौन सा घटना पहले हुआ था, कौन सा बाद में, क्रम से उनको व्यवस्थित करके अपने आंसर देने हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग इसको लगाने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले क्या है दोस्तों, सिपाही विद्रोह दस मई अठारह सौ सत्तावन आप लोग पढ़ ही चुके हैं, तो यानी हमारा यहाँ पे विकल्प बनेगा। सबसे पहले में लिखेंगे हम लोग अठारह सौ सत्तावन, यानी सिपाही विद्रोह कब हुआ था, अठारह सौ सत्तावन। उसके बाद क्या है दोस्तों, वास्को डी गामा का भारत आगमन, तो ये कब आए थे दोस्तों, चौदह सौ अट्ठानबे में। सबसे पहले आप लोग पढ़ चुके होंगे दोस्तों, कालीकट बंदरगाह पे सबसे पहले वास्को डी गामा आए थे चौदह सौ अट्ठानबे में। उसके बाद दोस्तों तीसरा क्या है, बाबर द्वारा मुगल साम्राज्य की शुरुआत, तो ये कब हुई थी दोस्तों, पंद्रह सौ छब्बीस से स्टार्ट है, आप लोग जानते हैं। तो यानी विकल्प नंबर सी में क्या लिखेंगे, पंद्रह सौ छब्बीस। अब हमें व्यवस्थित करना है दोस्तों, अट्ठारह सौ सत्तावन, चौदह सौ अट्ठानबे व पंद्रह सौ छब्बीस। तो सबसे पहले क्या आएगा दोस्तों इसमें से, चौदह सौ अट्ठानबे यानी वास्को डी गामा का भारत आगमन। तो सबसे पहले हमारा बी यानी दो आएगा। उसके बाद दोस्तों एक अट्ठारह सौ सत्तावन है, एक पंद्रह सौ छब्बीस है, तो यानी हमारा डी के बाद पहले दो के बाद पहले तीन आएगा, यानी सी आएगा। दो तीन और एक, तो दो तीन एक किस में पढ़ा है दोस्तों? विकल्प नंबर सी में। तो दोस्तों हमारा आंसर बनेगा यहाँ पे विकल्प नंबर सी। नेक्स्ट देखेंगे दोस्तों ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन और इस सीरीज का दोस्तों last question, very very important question है दोस्तों, बार बार पूछा जाता है, इस बारे में हम लोग विस्तृत चर्चा करेंगे। पूना समझौता 1932, सबसे पहले दोस्तों आप ध्यान दीजिएगा कब हुआ था, 1932 में। क्वेश्चन में ही आंसर है, बार बार पूछा गया है। किसके बीच हुआ था ये पूछा गया है। ए नेहरू और अंबेडकर, बी गांधी और अंबेडकर, सी मालवीय और अंबेडकर, डी है गांधी और नेहरू। तो दोस्तों पूना समझौता 1932 किसके बीच में हुआ था? गांधी और अंबेडकर के बीच में, यानी विकल्प नंबर बी यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा। थोड़ा और चर्चा करेंगे दोस्तों इसके बारे में। दोस्तों ऐतिहासिक पूना समझौता जो कि 1932 महात्मा गांधी और भीमराव अंबेडकर के मध्य हुआ, यद्यपि इस पर गांधी जी ने स्वयं हस्ताक्षर नहीं किए, बल्कि इस पर अंबेडकर और गांधी जी के अनुयायियों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। 24 सितंबर 1932 को हस्ताक्षरित इस समझौते में दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल, जो कि दोस्तों अंबेडकर की मेन मांग थी, इस समझौते में दोस्तों दलित वर्गों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल के स्थान पर सामान्य वर्ग के तहत ही सीटें आरक्षित करने की व्यवस्था थी, इसलिए दोस्तों ये हुआ था। तो ये थे दोस्तों ट्वेल्व हमारे महत्वपूर्ण भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के क्वेश्चंस जिसको हम लोगों ने यहाँ सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किया होगा और देखे होंगे कि आपकी प्रिपरेशन कहाँ तक है, आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं। दोस्तों अगर क्वेश्चन टेस्ट सीरीज से कम सॉल्व होते हैं तो पुनः टेस्ट सीरीज का रिवीजन जरूर करें, क्योंकि दोस्तों ये आपके UPSSSC VDO exam के संभावित प्रश्नों पे बनाए जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियोस पसंद आया तो हमारे चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दिए जाने वाले सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों हम अपने अगले टेस्ट सीरीज़ के साथ। Thanks for watching.